हेलो, पिछली वीडियो में हमने Pivot Table के बारे में डिटेल में जाना। इस वीडियो में हम recommended pivot table के बारे में जानेंगे। तो Pivot Table में हम टेबल को अपनी मर्जी से जैसा भी बनाना चाहे वैसा बना सकते हैं, लेकिन जो recommended pivot table होता है इसमें बने बनाए टेबल इसमें आ जाते हैं। इसमें से हम किसी को भी चूज़ करके हम इसमें काम कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे recommended pivot table के बारे में जानेंगे। यहाँ पे insert tab पे जाएंगे। Insert tab पे जाने के बाद यहाँ पे recommended pivot table यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखो ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे खुल के आ जाएगा। इसमें जो है बहुत से इसमें ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखो बने बनाए टेबल इसमें आ जाएंगे। जो भी यहाँ से टेबल स्टाइल चाहिए हमें उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वो इसका प्रीव्यू यहाँ पे शो करेगा। जैसे ये फर्स्ट वाला है, इसका प्रीव्यू यहाँ पे शो कर रहा है फर्स्ट में। इसके बाद ये सेकंड पे क्लिक किया, ये सेकंड का प्रीव्यू आ रहा है। ये थर्ड पे क्लिक किया है, ये थर्ड का प्रीव्यू आ रहा है। इसको थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। ये ये थर्ड का प्रीव्यू यहाँ पे आ रहा है। तो जो भी यहाँ पे स्टाइल चाहिए टेबल का, वो टेबल का स्टाइल हम चूज़ करेंगे। ये देखो स्क्रॉल करके और भी बहुत से यहाँ पे टेबल है। तो जो भी टेबल हमें यहाँ पे अच्छा लगता है हम उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ये फर्स्ट वाले पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे Pivot Table क्रिएट होके यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह हम ये recommended pivot table के ज़रिए भी यहाँ पे Pivot Table बना सकते हैं। अगर हम इसे अपने हिसाब से यहाँ पे बनाना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। यहाँ पे ये देखो नेम, यहाँ पे क्लिक किया, ये नेम यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद ये फिजिक्स, इसको अनचेक किया और इसके बाद यहाँ पे इंग्लिश, ये देखो यहाँ पे हमने नेम ही इसको चेक किया, नेम की यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। और ये जो नेम है ये किस एरिया में है, ये देखो नीचे रो वाले एरिया में है, यहाँ पे नेम आ गया है। अगर हम इस नेम को कॉलम वाइज करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको ड्रैग करेंगे और ये कॉलम वाले एरिया में ड्रॉप कर देंगे। ये देखो कॉलम वाइज यहाँ पे आ जाएगा ये। अगर हमने फिर इसको रो वाइज करना है तो हम इसको फिर ड्रैग करेंगे और यहाँ पे ड्रॉप करेंगे, ये रो वाले एरिया में आ जाएगा और यहाँ पे रो वाइज ये बन जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे कोई सब्जेक्ट ऐड करना चाहते हैं जैसे इंग्लिश, तो इंग्लिश सब्जेक्ट यहाँ पे ऐड हो गया। इसके बाद केमिस्ट्री करना चाहते हैं तो ये केमिस्ट्री यहाँ पे ऐड हो गया, ये रिपोर्ट यहाँ पे बन गई। इसके बाद फिजिक्स को भी ऐड करना चाहते हैं तो ये फिजिक्स भी ऐड हो गया। इसके बाद मैथ, इसके बाद कंप्यूटर साइंस। तो ये देखो यहाँ पे सारे ये यहाँ पे सब्जेक्ट आ गए।
और सभी का यहाँ पे ग्रैंड टोटल यहाँ पे बन के आ गया है। यहाँ पे हमने कोई भी फार्मूला यूज़ नहीं किया है, ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे बन के आ जाता है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि हमें एक स्टूडेंट का यहाँ पे रिकॉर्ड चाहिए, जैसे अभय इसका रिकॉर्ड चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें ये सभी यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं तो इसको अनचेक करेंगे। यहाँ पे अनचेक हो गए। यहाँ पे हमें अभय का ये रिकॉर्ड चाहिए, हम यहाँ पे अभय पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। हमारे पास ये जो है अभय का यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाएगा कि अभय, इसका नेम यहाँ पे आ गया। इसके बाद इंग्लिश में इसने इतने नंबर लिए हुए हैं, केमिस्ट्री में इतने हैं इसके, इसके बाद फिजिक्स और उसके बाद मैथ और उसके बाद कंप्यूटर साइंस, ये इतने नंबर अभय ने लिए हुए हैं। इसके बाद अगर हम चाहते हैं कि यहाँ पे तीन का रिकॉर्ड आए तो हम यहाँ पे फिर फ़िल्टर पे क्लिक करेंगे। फ़िल्टर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम नेम चूज़ करेंगे, जैसे ये हमें अजय का चाहिए, ये अभय का यहाँ पे नहीं चाहिए, इसके बाद आलोक का चाहिए, इसके बाद अमन इसका चाहिए। तीन का रिकॉर्ड हमें यहाँ पे चाहिए स्टूडेंट का, तो हमने यहाँ पे तीन स्टूडेंट को यहाँ पे चेक कर लिया। चेक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे तीन स्टूडेंट यहाँ पे आ जाएंगे, अजय, आलोक, अमन। अगर हमें सभी ये वापस चाहिए अब, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ़िल्टर पे क्लिक करेंगे। फ़िल्टर पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे सेलेक्ट ऑल, इसको यहाँ पे चेक करेंगे। चेक करने पे ये सारे चेक हो जाएंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे सभी के नेम यहाँ पे आ जाएंगे और सभी का रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कभी-कभी ये जो है Pivot Table फील्ड ये गायब हो जाती है यहाँ से, तो हम इसको वापस कैसे लाएंगे, जैसे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे चली गई। तो इसको वापस लाने के लिए हम यहाँ पे Pivot Table यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बीच में यहाँ पे क्लिक करते ही ये फील्ड यहाँ पे आ जाएगी। इसको हम एनालाइज टैब पे जाके फील्ड लिस्ट यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, तो ये फील्ड लिस्ट यहाँ पे आ जाती है। अगर हम यहाँ पे कोई डेटा है, सपोज करो यहाँ पे अभी इसके यहाँ पे इंग्लिश में 65 नंबर है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने 90 नंबर यहाँ पे बढ़ाने हैं, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तब तो ये नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे कोई भी वैल्यू हम इंसर्ट करते हैं, ये देखो कोई भी वैल्यू हमने इंसर्ट की, यहाँ पे ये एंटर नहीं करेगा। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मेन शीट पे जाएंगे, यहाँ पे इसके बाद ये देखो अब इसके हमने यहाँ पे नंबर करने हैं 90, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 90 लिखेंगे। ये 90 हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद क्या करेंगे यहाँ पे फिर यहाँ पे शीट टू यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वहाँ पे हमने 90 मेन शीट पे हमने 90 कर दिया, लेकिन यहाँ पे जो है अभी भी 65 यहाँ पे मार्क्स हैं। तो ये अपडेट करने के लिए हम क्या करेंगे, एनालाइज टैब पे जाएंगे। एनालाइज टैब पे जाने के बाद इसको रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिफ़्रेश पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये जो मार्क्स हैं यहाँ पे ये अपडेट होके यहाँ पे आ जाएंगे।
तो इस प्रकार हम कोई भी यहाँ पे मार्क्स को अगर अपडेट करना चाहते हैं तो इस तरह हम मार्क्स को अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ से हमने कोई सब्जेक्ट हटाना है तो हम ये फिर इसको यहाँ पे अनचेक करेंगे, जैसे ये अनचेक किए, ये सब्जेक्ट यहाँ से हट गए। इसके बाद यहाँ पे हम चाहते हैं कि ये जो स्टूडेंट नेम है यहाँ पे हम स्लाइसर का यूज़ करें, तो इसको यूज़ करने के लिए हम क्या करेंगे, एनालाइज टैब पे जाएंगे और यहाँ पे इंसर्ट स्लाइसर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये स्लाइसर यहाँ पे बन के आ जाएगा और ये आने के बाद यहाँ पे फील्ड सभी आ जाएंगी, जैसे नेम है, इंग्लिश है, chemistry, physics, math, computer science. अब किसका हमने यहाँ पे स्लाइसर बनाना है तो हम ये फर्स्ट को लेंगे, नेम को। नेम का यहाँ पे इसको चेक किया, चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये नेम स्टूडेंट नेम्स का स्लाइसर यहाँ पे बन के आ जाएगा। आने के बाद ये जो है सभी स्टूडेंट के नेम यहाँ पे नहीं आ रहे हैं, तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ऑप्शन टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कॉलम्स यहाँ पे टू कर देंगे। ये देखो टू कॉलम, यहाँ पे टू कॉलम आ जाएंगे। आने के बाद अगर हम इसकी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से हाइट बढ़ा सकते हैं। ये देखो हाइट बढ़ रही है इसकी। अगर विड्थ बढ़ानी है तो ये विड्थ यहाँ से बढ़ रही है। यहाँ से भी हम इसकी हाइट ये बढ़ा सकते हैं। ये देखो ये विड्थ ये बढ़ रही है। अगर इसका ये जो स्टाइल है ये चेंज करना है तो यहाँ पे बहुत से स्टाइल पड़े हुए हैं। ये देखो ये है, ये है, ये जो भी स्टाइल हमें यहाँ पे अच्छा लगता है वो स्टाइल हमने यहाँ पे लेना है। सपोज करो हमने ये स्टाइल रखा है यहाँ पे। ये स्टाइल रखने के बाद आप क्या करेंगे, जैसे किसी का भी यहाँ पे हमें रिकॉर्ड चाहिए, यहाँ पे हमें अमन का रिकॉर्ड चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे अमन पे क्लिक करेंगे। ये देखो एक का रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया, तो ये स्लाइसर यहाँ पे आ गया है। अब जिसके ऊपर हम क्लिक करेंगे उसी का रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद रिकेश पे क्लिक किया तो रिकेश का रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया। रोहित पे क्लिक किया, ये रोहित का रिकॉर्ड आ गया। इसके बाद शशि पे क्लिक किया, इसके बाद विजय पे क्लिक किया तो ये विजय का रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे रिकॉर्ड को ले सकते हैं। अगर हमें यहाँ पे तीन चार का रिकॉर्ड चाहिए तो यहाँ पे एक ही सिलेक्ट हो रहा है, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये क्लिक किया, ये यहाँ से सिलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम जैसे ये अभय का चाहिए, ये देखो अभय का आ गया। इसके बाद बॉबी इसका भी आ गया, इसके बाद मोहित इसका भी आ गया, इसके बाद रोहित इसका भी आ गया। तो अब हम यहाँ पे मल्टी स्टूडेंट्स को भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर इसको चेक को हटाना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर ये चेक यहाँ से हट जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे हम स्लाइसर का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने recommended pivot table के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।